प्राइब्स और यूमन राइड्स की साहनवोती से तुम ये केस जीतने की कोशिश कर रहे हो हमेशा किस्मत साथ नहीं देगी मैं किस्मत पर भरोसा नहीं करता, सच्छा ही पर करता तीन चोरों को हिरासत में लेके पूछताच नहीं कर पाए तुम्हें किसने थाना इन चर्ज बनाया लेकिन सार वो लिटियट तुम्हारी वज़े से हाई कोट मुझसे जवाब माँग रहा है बाशिम ये सर पीपी से बात करो ओके सर बुलाये जाने पर हाजिर होना पड़ेगा समझे ठीक है सर जी सर ठीक है सर माई लोड्स राजा कर्णा मौसा कुटी और इरेट अपन उन तीनों से जब पुलीस चोरी के केस के सिलसिले में पूछताच कर रही थी तो वो चौकी से फरार हो गए और उन्हें अभी भी पुलीस जून रही है एसपी साब की बनाई हुई इंक्वारी रिपोर्ट ये लीजिए माई लोड्स हमें पुलीस केस रिपोर्ट पर यकीन नहीं है मिस्टर चंद्रो प्रोसिकुशन के पास गवा है जिननोंने राजा कर्णा को भागते हुए देखा ठोस सुबूत के बिना अगर आप यूँ ही शक करेंगे तो हमें ये केस डिस्मिस करना पड़ेगा माई लोड्स फॉर आग्यूमेंट सेख अगर राजा करनू ने चोरी किया तो कारवाई होनी चाहिए अती और पुलीस ने कानून के बेजज़त ही किया कोई एफायर फाइल नहीं की तीनों को हिरासत में टॉर्चर किया हम इस पुलीस रिपोर्ट पर भी सवाल उठाना चाहते है क्रॉस एग्जामेन करने की इजासत मिले तो मैं सच को कोड के सामने ला सकता हूँ कानून को अच्छी तरह पढ़कर आईए अगर आपको गवाहों से सवाल करना है तो जिला दा रज जाएए मैं लोर्ट इमर्जन्सी के वक्त कैरला पुलीस ने राजन नाम के स्टूडन को हिरासत में लिया था तब उन्होंने कहा था कि वो फरार हो गया है कैरला हाई कोट जिसने हेबस कॉर्पस केस के सुनवाई की उन्होंने पुलीस विटनेस को क्रॉस एक्जामेन करने की इजासत दी तब कई बातों का खुलासा हुआ था मैं आधरनिया जजिस को इस जज्जमेंट की एक कॉपी देना चाहूंगा 1978 C.R.I.L.J. 86, Para 3 My Lords, I Object कैरला कोट का फैसला इस कोट में नहीं चलेगा कोट के हर फैसले का कुछ मान होता है कोट इसकी इजासत देना चाहे तो कोई भी उसे रोक नहीं सकता My Lords, अगर बेगुना इंसाफ के लिए लड़ भी न पाए तो ये उसकी सही ना इंसाफी से भी बुरा होगा राजन की केस को प्रेसिदेंस मानते होए कोट मुझे क्रॉस एग्जामिनेशन करने की इजाज़त दे यही मेरी दर्ख्वास्त है Prosecution को इस क्रॉस एग्जामिनेशन से कोई अतराज नहीं होना चाहिए सारे गवाहों को हाजिर रहने का नोटिस भेज़ दो ओक्यू मैं लॉट्स थांक्यू मैं लॉट्स चंदरू क्या बात है यार दो मिनिट में ऐसे हभियस कॉर्पस केसिस डिस्मिस हो जाते है लेकिन राजन के केस की बात करके भई तुम तो मास्टर स्ट्रोक खेल गए अब ये केस तुम्हारे फेवर में आ चुका है मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कोई गल्ती कर रहा नहीं नहीं तुम बिल्कुल सही हो तुमने ये केस जीतने का एकदम करेक्ट रूट ढून निकाला है नहीं सर आपको मुझे पेतना भरोसा है मतलब मैं पक्का कोई गल्ती कर रहा कुछ तो है जो मैं देख नहीं पा रहा सारी इस तरफ बड़ी हसी आरी है तुम्हें देर हो गई नहीं अरे नहीं क्या बात है मदरास के लोयर साहब सुना इस केस पर सुनवाई बिठाई है मतलब यह सच है क्या देखो पुलिस तो कुछ उखाड नहीं पाई अब आप भी कुछ चमतकार करके दिखा दो बेशक मैं उन्हें ढून लूँगा मैं असली अपराधियों को जल्द पकड़ लूँगा हाँ बेफिक्र रही है कर दो कर दो कर दो